हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज की वीडियो जो है वो कवर करेगी Internet एंड ईमेल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक हैं। जैसे एमएस ऑफिस का पूरा पैकेज था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। Internet और ईमेल के ऊपर भी बहुत सारे क्वेश्चंस इस बार देखे गए हैं एग्जाम्स में। तो आज की वीडियो इतनी लंबी नहीं होने वाली है, बट फटाफट से हम इंपॉर्टेंट पॉइंट सारे कवर करने वाले हैं। और ये सेकेंड लास्ट क्लास है जिसमें सारे जो टॉपिक्स हैं वो डिस्कशन हमने डिस्कस किया है। इसके बाद सेवेंथ क्लास है आ, आ, हमारी, और लास्ट की जो दो क्लासेस हैं वो अगर आपने पहले क्लासेस देख रखी हैं तो आप एक बार उन्हीं की pdf रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि वो टॉपिक्स वो हैं जो सिलेबस में एज सच नहीं है, बट वो डाल दिए हैं ताकि कुछ भी आपका छूटे नहीं। सेकेंडली, बहुत सारे एस्पिरेंट्स पूछ रहे हैं कि जो सेकंड वर्जन है, अगर हमने फर्स्ट वर्जन देख रखा है तो हमको देखने की जरूरत है क्या? तो ऐसा नहीं है, आप सिर्फ pdf देख लेना, थोड़ा बहुत अपडेटेड जो हमने किया है आपको महसूस भी हो रहा होगा अगर आपने दो तीन वीडियोस देखी हैं इसकी, तो आप pdf से वो कवर कर लोगे। लेकिन अगर जो एस्पिरेंट्स ये पूछ रहे हैं कि हमें सेकेंड, हमने अभी तक कोई नहीं देखी वीडियोस, तो आप सिर्फ सेकंड वर्जन करो, आपको फर्स्ट वर्जन देखने की जरूरत नहीं है। ये ऑलरेडी अपडेटेड वर्जन है, इसमें सारे टॉपिक्स वो हैं जो हमने फर्स्ट वर्जन में हमने लिए थे। इसी के साथ कुछ चीज़ें इसके अंदर हमने चेंज कर दी हैं, थोड़ा समझाने का तरीका, और जो चीज़ें बहुत ज़्यादा डीप में, आ, कुछ चीज़ें बहुत डीप में पढ़ाई हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सिलेबस में नहीं है, वो हमने बिल्कुल ऊपर से आपको एक्सप्लेन कर दी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं Internet की, तो Internet है क्या? बेसिकली Computer के जो नेटवर्क होते हैं, ठीक है, जिनसे वो कनेक्टेड रह सकते हैं, तो ग्लोबली यानी पूरे जो ब्रह्मांड है, पूरा जो आपका ग्लोब है, उसमें जितने कंप्यूटर्स हैं उनका इंटरकनेक्टेड नेटवर्क है, जिससे एक Computer बाकी सबसे कनेक्ट हो सकता है। इंटरकनेक्टेड Computer नेटवर्क की वैश्विक प्रणाली यानी global system of interconnected networks. आपको नेटवर्क की जरूरत होगी ऑब्वियसली किसी भी Computer को दूसरे Computer से लिंक करने के लिए, तो वो जो नेटवर्क है, आप कह सकते हो जो Internet है, वो हमेशा मतलब कोई ना कोई सर्विस आपको प्रोवाइड कराएगी, तो उसको बोलते हैं service provider, internet service provider. जैसे हम सिम यूज करते हैं एयरटेल, जियो, तो वो क्या है, Internet सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं, तो वो आईएसपी है, Internet सर्विस प्रोवाइडर। इसी के साथ मैं आपको एक और बात बता दूं, जैसे हर चीज का ना कुछ रूल्स होते हैं जो फॉलो करने होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब मिनिस्टर्स हैं, जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो यहाँ विजिट करते हैं, जो बाहर के जो कंट्रीज हैं उनके पीएम या प्रेसिडेंट या कोई भी विजिट कर रहे हैं, तो बहुत सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं। जब कोई भी मिनिस्टर दूसरी मिनिस्टर में आ, दूसरी कंट्री में आता है तो बहुत सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो करने होते हैं। जैसे एक प्रोटोकॉल है, I don't know अभी तक वो वैलिड है या नहीं, जो मुझे पता था कि अगर कोई मिनिस्टर आता है तो हमारे देश के जो पीएम हैं वो पर्सनली जाके उनको वेलकम नहीं कर सकते।
आई डोंट रिमेंबर कि कौन आए थे, बट नरेंद्र मोदी जी पर्सनली जाके उन्होंने प्रोटोकॉल तोड़ा था, लेकिन एक सेट है रूल्स का जो फॉलो करना होता है, ठीक है। इसी तरीके से Computer में भी हर चीज का रूल्स हैं। तो इन्होंने बोला है इसके जो रूल है, Internet का जो रूल है उसको बोलते हैं TCP/IP, transmission control protocol internet provider. तो इसके अंदर इस वाले प्रोटोकॉल की मदद से जितनी भी बिलियन डिवाइसेस हैं वर्ल्ड में सबको कनेक्ट किया जाता है। दुनिया भर में कई अरब उपकरणों को जोड़ने के लिए मानक प्रोटोकॉल सूट TCP/IP का उपयोग करता है। इसको इसलिए सुपर नेटवर्क भी बोलते हैं। सब नेटवर्क को ज्वाइन करके रखता है। ग्लोब में अगर सारे नेटवर्क हैं सबको इंटरकनेक्ट करके रखेगा। Internet connectivity is provided by internet service providers like BSNL, Airtel, Reliance, ये सारे। History of internet, internet start कैसे हुआ, कहाँ से हुआ, इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई, चलिए वो पढ़ते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ 1969 की। 1969 में आया अर्पानेट, ठीक है। अर्पानेट की फुल फॉर्म है advance research projects administration network, advance research project administrative networks. तो इसकी ये दुनिया का सबसे पहला नेटवर्क था, पूरे वर्ल्ड का सबसे पहला नेटवर्क था। उसके बाद बीच में बहुत सारी चीजें हुई हैं, लेकिन मेन मेन जो हिस्ट्री है मैं आपको वो बता रही हूँ। 1969 के बाद दो साल बाद 1971 ईमेल, ईमेल जो डिस्कवर किया था या इन्वेंट किया था वो किया था रे टॉमलिंसन ने, तो इन्होंने बनाया। 1983 में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप ऐसे भी याद कर सकते हो, आई थिंक 83 में वर्ल्ड कप था, तो वहाँ उस टाइम से हमारा TCP/IP बिल्कुल स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल बन गया कम्युनिकेशन का। उस टाइम पे अर्पानेट था तो अर्पानेट का बन गया, बाद में Internet का जो है वो TCP/IP स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल बन गया, यानी मानक संचार पद्धति बन गई। 1989 में WWC world wide web consortium जिसको बोलते हैं वो आया। 1990-91 की बात करें, पहला वेब ब्राउजर आया वर्ल्ड वाइड वेब, यानी इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये भी रे टॉमलिंसन ने ही invent, sorry sir Tim Berners Lee ने इन्वेंट किया था। रे टॉमलिंसन ने क्या इन्वेंट किया था? ईमेल, ठीक है। और टिम बर्नर्स ली ने क्या इन्वेंट किया था? डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो ईमेल आया वो आया आपका 1971 में, और जो डब्ल्यू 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 आया वो 1990-91 में आया। 1995 में Internet लॉन्च हुआ इंडिया के अंदर, तो इंडिया के अंदर जो आया है वो 1995 में आया है, VSNL ने लॉन्च किया था। डोमेन नेम्स क्या होते हैं, ये ना अलग-अलग टॉपिक्स हैं, एक दूसरे से कनेक्टेड टॉपिक्स नहीं है, तो फटाफट से इनको कवर करते हुए चलते हैं। देखो, Internet हमें बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड कराता है, बहुत सारी सर्विसेज, और आप सबको पता है एडुकेशन के फील्ड में कह लो, शॉपिंग के फील्ड में कह लो, ई कॉमर्स है, बैंकिंग है, हर फील्ड में वो हमें सर्विस प्रोवाइड कराता है। तो किसी भी चीज़ को देख के हमको कैसे पता लगेगा कि ये किस चीज़ से कनेक्टेड है, तो उसके लिए हम डोमेन नेम सेलेक्ट करके रखते हैं।
It is used to identify services provided through the internet. ये Internet के माध्यम से प्रदान की जाने वाली सेवाओं की पहचान करने में जो है हमें मदद करता है। जैसे वेबसाइट है, ईमेल सर्विस है, बहुत सारी हैं। तो इन सबको कैसे काम करते हैं मैं अभी आपको बताने वाली हूँ, मैंने इसमें एग्जाम्पल डाल रखा है। There are two types of domains, दो तरीके के डोमेन्स होते हैं। सबसे पहला है टॉप लेवल डोमेन और दूसरा है sub domain. Top domains are standard URLs like A B C D dot com. जो नॉर्मल आपकी वेबसाइट्स का नाम वगैरह होता है ना, वो टॉप डोमेन में आता है। सब डोमेन क्या है, देखो जैसे आप क्या कर रहे हो, आपने कोई भी ऐप खोला, आपने पेटीएम ऐप खोला या आपने गूगल पे खोला, तो गूगल पे की जो वेबसाइट होगी वो आपका टॉप डोमेन हो जाएगी। लेकिन अगर आपको उसके कस्टमर केयर से बात करनी है, सपोर्ट से बात करनी है, तो आप वहां पे क्या करते हो, आप सपोर्ट पे जाते हो, तो सपोर्ट पे जाते एक अलग वेबसाइट खुल जाएगी। एक वेबसाइट के अंदर ही अगर मैं बात करूं RBE की हमारी वेबसाइट है, तो आप वेबसाइट पे जाओगे, आपने मॉक पे क्लिक किया तो RBE उसका यूआरएल चेंज हो जाएगा, RBE डॉट मॉक्स। तो वो क्या है, हमने एक एक्सटेंशन बढ़ा दिया कि अब आप RBE वेबसाइट के अंदर मॉक्स की वेबसाइट पे हो, तो बेसिकली इनको बोलते हैं सब डोमेन। तो आपके दो डोमेन्स हो गए, और एक तो हो गया टॉप लेवल डोमेन यानी जो मेन आपका डोमेन है, और सब डोमेन जो उसके अंदर आपने एक्सटेंडेड वर्जन्स ले रखे हैं। तो वो यूनिक यूआरएल है जो आपके परचेज डोमेन पे ही रहती हैं, उनके एक्सटेंशन का काम करके। जैसे A B C D dot com थी, अब ये कोई वेबसाइट थी, इसके सपोर्ट पे जाना है तो support dot A B C D dot com ये हो जाएगी आपकी सब डोमेन। सब डोमेन अद्वितीय यूआरएल हैं जो हमारे खरीदे गए डोमेन पर हमारे नियमित डोमेन जैसे support dot A B C D dot com के सामने एक एक्सटेंशन के रूप में रहते हैं। अब ये डोमेन्स की लिस्ट है जो काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे आप देख रहे हो डॉट कॉम, कॉम का मतलब है कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। अगला है डॉट ऑर्ग, ये नॉन प्रॉफिट जो एनजीओ वगैरह होते हैं। डॉट इन्फो, इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलेगी। डॉट एडू यानी एडुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं। डॉट जीओवी ये गवर्नमेंट वेबसाइट्स जो हैं, जो आपकी अगर आपके कोई कुछ फ्रेंड्स हैं जो गवर्नमेंट जॉब्स में हैं तो उनकी आईडी बनती है डॉट गॉव करके, तो वो क्यों, क्योंकि वो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में है। डॉट डीईएफ डिफेंस साइट्स की जो आपको एक्सटेंशन मिलेगी। डॉट को डॉट इन यानी कॉमर्स कमर्शियल है और इंडिया की जो इंडिया बेस्ड आपकी फर्म है। Dot net network centres, dot mil military और डिफेंस। तो ये बहुत सारे आपके डोमेन्स हैं। इसके अलावा ये हिस्ट्री है डोमेन नेम्स की, आप देख सकते हो। सबसे पहले 1972 में Internet असाइंड नंबर्स दिए जाते थे कि आपका ये नंबर है, आपका ये नंबर है। 1983 में डोमेन नेम आ गया, 84 में पहला नेम सर्वर आ गया, 85 में डोमेन्स ही आ गए। उसके बाद ये बिल्कुल चेंज होते गए होते गए। तो इतना कुछ नहीं करना है, बस डोमेन नेम में आपको वो लिस्ट जरूर अच्छे से कर लेनी है। Facts, the electronic pages seen on the internet are called web pages. जो Internet पे आपने कुछ भी टाइप किया।
वेबसाइट खुली तो वेबसाइट पे जो सबसे पहला पेज हो गया, ये बहुत सारे पेजेस होते हैं, तो वो होते हैं आपके web pages. Many web pages linked with each other combined to form a website. मैं कोई भी अगर वेबसाइट खोल रही हूँ, वेबसाइट के एक वेबसाइट के अंदर बहुत सारे पेजेस होते हैं, तो वो सारे होंगे वेब पेजेस। सबसे पहले पेज को बोलते हैं होम पेज, और वो सारे पेजेस मिला के ही वेबसाइट को बनाते हैं। एक दूसरे से जुड़े कई वेब पेज मिलकर एक वेबसाइट बनाते हैं। Web page can be written in the language which is known as HTML. It is very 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 important. देखो, वेब पेज पे जो भी डेटा आप डालते हो वो किस लैंग्वेज में डलता है? वो डलता है एक लैंग्वेज में which is called HTML, hyper text markup language. Web page को उस भाषा में लिखा जा सकता है जिसे एचटीएमएल के रूप में जाना जाता है, जिसकी फुल फॉर्म क्या है? Hyper text markup language. अब प्रोटोकॉल, अब एचटीएमएल को लिखने के लिए ऑब्वियसली आपको एक प्रोटोकॉल फॉलो करना होगा which will be called HTTP. HTML is the language and the protocol used is HTTP, Hypertext Transfer Protocol. A protocol called HTTP is used to transmit and receive the web pages. Web pages को अपलोड करने के लिए, ट्रांसफर करने के लिए आप एचटीटीपी का यूज करते हो। यूआरएल, यूआरएल का मतलब होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। मतलब यूनिफॉर्म का मतलब एक जैसा है, रिसोर्स आपको जिस रिसोर्स पे जाना है उसको लोकेट करने के लिए। देखो हर चीज की यूआरएल बिल्कुल फिक्स होती है। जैसे आपने केमिस्ट्री में पढ़ा है कि हर एलिमेंट का एटॉमिक नंबर यूनिक है, इस तरीके से हर वेबसाइट का जो यूआरएल है, लिंक जिसको बोलते हैं हम, वो बिल्कुल यूनिक होता है। कोई भी दो वेबसाइट्स, कोई भी दो पेज एक लिंक शेयर नहीं कर सकते। तो लिंक ऐसी चीज है जिसको हम नॉर्मली यूआरएल बोलते हैं कि आप प्रॉपर उसी पेज पे जा सकते हो। अगर आपको किसी पेज को सेव करना है, फॉर एग्जाम्पल आप वेबसाइट पे गए हो, किसी वेबसाइट के अंदर बहुत सारे पेज थे, अब बार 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 हम क्या करते हैं, हमें कस्टमर केयर पे बात करने की जरूरत हो रही है, तो कस्टमर केयर क्या है, सब डोमेन है, मतलब एक अलग बार बार अलग वेबसाइट खुल रही है, तो उसका यूआरएल कॉपी करके रख लो। तो हर बार जब आप उस पर क्लिक करोगे सीधा कस्टमर केयर का ही पेज खुलेगा, आपको वेबसाइट पे जाके अंदर अंदर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यूआरएल इसलिए काम आता है। यूआरएल है क्या? एक ऑनलाइन संसाधन का वेब पता है, प्रॉपर एड्रेस है। एग्जाम्पल है जैसे हमारी वेबसाइट है H T T P S R B learning dot com. URL के अंदर मेनली चार पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला है server type, H T T P hyper text transfer protocol, तो वो है आपका सर्वर टाइप। अगला है होस्ट नेम, यहाँ पे होस्ट नेम आएगा। अगला है फोल्डर का नेम और फाइल का नेम। अब अगर हम कुछ अपलोड कर रहे हैं तो हमने जो अपलोड किया वो कौन से फोल्डर से करा और उसका नाम क्या है। नॉर्मली ये चार पार्ट्स होते हैं। Server type indicates the type of internet server, जो फिक्स है, टीसीपी आईपी, और कौन सा लैंग्वेज यूज करते हैं, एचटीएमएल। प्रोटोकॉल कौन सा यूज करते हैं, एचटीटीपी।
होस्ट नेम का मतलब क्या है? Internet address of remote computer, जैसे हमारा है RB learning dot com. Folder name, आपने किस डायरेक्टरी में से वो फ़ाइल अपलोड की है, अगर मैं यहाँ कुछ भी अपलोड कर रही हूँ तो वो चीज़ ऐड हो जाएगी, और कौन सी फाइल्स इसमें है, उसका नाम क्या है, तो ये है आपका यूआरएल। इसमें इसको चार प्रकार के इंगित, देखो इसके अंदर क्या है, चार मूल भाग होते हैं। सर्वर प्रकार, सर्वर प्रकार का में क्या है, Internet सर्वर कौन सा आप यूज कर रहे हो। होस्ट नेम, होस्ट नेम क्या है कि जो Computer है उसको क्या पता है जिस Computer से अपलोड हो रहा है कुछ भी। फोल्डर नेम, फोल्डर नेम में क्या है कि किसके अंदर, कौन से फोल्डर से आपने वो फ़ाइल को इंडिकेट किया है और उस फोल्डर के अंदर फ़ाइल का नाम क्या है। कुछ प्रोटोकॉल्स हैं, जैसे आपको Internet का तो पता लग गया, टीसीपी आईपी लैंग्वेज पता लग गई, एचटीटीपी पता लग गया, लेकिन कुछ और भी प्रोटोकॉल्स हैं जो आपको लर्न करने पड़ेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इनको डीप में पढ़ने की जरूरत नहीं है इतना ज्यादा। जो डीप में पढ़ने हैं वो मैंने बता दिए हैं। सबसे पहला HTTP, हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये वेब पेजेस को अपलोड, डाउनलोड ये सब करने के काम आता है। एफटीपी, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, अगर आपको Internet पे टेक्स्ट फ़ाइल सिर्फ अपलोड करनी है, वेब पेज नहीं है, सिर्फ टेक्स्ट आपको अपलोड करना है, जैसे विकीपीडिया है उस पर आप टेक्स्ट अपलोड कर रहे हो तो एफटीपी का यूज करते हो। इसके अलावा जो आपको करना है न्यूज है, ये न्यूज ग्रुप या न्यूज आर्टिकल के काम आता है। टेलनेट है, टर्मिनल नेटवर्क, यानी टीसीपी आईपी कनेक्शन, यानी Internet कनेक्शन पे अगर आपको एक बिल्कुल रिमोट लॉगिन करना है, एक नई डिवाइस पे लॉगिन करना है, टेलनेट का आप यूज करते हो। टीसीपी आईपी मैंने आपको बता दिया। Transmission control protocol, internet protocol, full form है ये इनकी। It is a set of two protocols, दो सेट है। TCP controls flow of data, कितना डेटा की स्पीड आएगी। IP identifies and reach the target computer, IP को ये पता है कि किस Computer तक वो स्पीड जानी है, तो ये दो चीजें हो गई। इसके अलावा इसमें से आपको जो करना है that is SMTP, simple mail transfer protocol, इनकी फुल फॉर्म कर लेना, जो इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, जिनका काम होगा वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँगी। एसएमटीपी है simple mail transfer protocol, PPP point to point protocol, WWW world wide web, I don't think it is a protocol. SNMP, SMTP है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल और एसएनएमपी है सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल, तो इनमें कंफ्यूज मत होना, फुल फॉर्म जरूर लर्न कर लेना। POP post office control, DNS domain name server या सिस्टम। इसके अलावा वैप, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, अगर आप अपने फोन में सेटिंग्स में घुसे हो कभी, वाईफाई वगैरह की सेटिंग्स में गए हो तो वहां पे वैप, आई मैप ये सब आपको जरूर दिखे होंगे, तो इनकी फुल फॉर्म जरूर कर लेना। Wireless application protocol, internet message access protocol. अब इनमें से कौन कौन से प्रोटोकॉल हैं जो आपको लर्न करने हैं वो एक्सप्लेन मैंने यहाँ कर रखे हैं। सबसे पहला मेल की डिलीवरी के लिए, आप ई, हम ईमेल्स भेजते हैं तो ईमेल्स की डिलीवरी के लिए हम कौन सा प्रोटोकॉल यूज करते हैं जो अभी हमने पढ़े उनमें से, तो वो है पीओपी।
ठीक है, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, आईएमएपी और एसएमटीपी, ये तीन हैं जो ईमेल सेंड करने के लिए हम प्रोटोकॉल्स यूज करते हैं, पीओपी, एसएमटीपी और आईएमएपी। अब आईएमएपी की अगर मैं बात करूं तो IMAP allows a client email program to access remote message stores as if they were local. IMAP क्या करता है, एक क्लाइंट ईमेल प्रोग्राम को दूर तक पहुंचने की अनुमति देता है कि हाँ ठीक है आप जा सकते हो, मुझे भेजना है किसी दूसरे Computer में तो आ-, मेरे Computer में आई मैप अगर है तो वो परमिशन देता है कि वो मैसेज जा सकता है और उसको स्टोर करके रखेगा जैसे वो लोकल ही हो, मैसेज को लोकल की तरह स्टोर करके रखता है। अगला बात मैं कर रही हूँ पीओपी की, ये एक ईमेल सर्वर से क्लाइंट तक जाने का काम करेगा। तो पहले तो मेरे पास से परमिशन मिल गई, आई मैप ने दे दी, फिर वो जो मैसेज जाएगा पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, इसीलिए नाम है, मेरे पास से वहां तक की ट्रैवलिंग कौन करवाएगा, पीओपी कराएगा। नेक्स्ट है आई मैप और पीओपी थ्री। अच्छा, पीओपी के ना वर्जन आ रहे हैं, जो लेटेस्ट वर्जन है वो है पीओपी थ्री, तो नाम वही है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, लेकिन उसका जो लेटेस्ट वर्जन है वो है पीओपी थ्री। तो मैं अगर आई, आई मैप और पीओपी थ्री की बात करूं, देखो आपने नोटिस किया होगा आपके पास ईमेल आया, आपने उस फाइल को सेव कर लिया, वो डिलीट हो गई, तो आप चाहे फिर से बहुत बाद में भी आप उस फाइल को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हो ईमेल की हेल्प से। वो सिर्फ और सिर्फ इसीलिए करता है, जैसे मैंने आपको बताया भी था कि आपने जो भी ईमेल, मेरे पास कोई ईमेल अगर आया है उसमें कोई अटैचमेंट है, तो आई मैप उसको स्टोर करके रख लेता है सर्वर पे कि वो तो मेरे Computer का ही है, आपको जब चाहिए आप वहां से सेव कर सकते हो। तो ये किसका काम है, आई मैप या पीओपी थ्री का। आई मैप और POP three are use for receiving mails, यही दोनों हैं जो मेल को रिसीव करने के लिए भी यूज होते हैं। देखो एसएमटीपी है सेंडिंग मेल के लिए और पीओपी और आई मैप है रिसीव करने के लिए। अब हम बात करते हैं वेब ब्राउजर्स, ये आपने जरूर देख रखे होंगे, एक्सप्लोरर है, मोजिला है, ओपेरा है, अ, इसके अलावा ये है नेटस्केप नेविगेटर, वो है नेटस्केप। तो ये सारे वेब ब्राउजर्स होते हैं। वेब ब्राउजर का मतलब क्या है, एक तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिससे आप क्या कर सकते हो, वेब पेज, आपको कोई वेबसाइट खोलनी है तो जो प्रोग्राम आपको वेबसाइट खोलने में हेल्प करेगा दैट इज वेब ब्राउजर, जो Internet से कनेक्ट यानी Internet की चीजों तक जाने के लिए मदद करेगा वो वेब ब्राउजर होता है। Mosaic was the first web browser developed by National Center for Supercomputing Application NCSA। जो मोज़ेक है वो सबसे पहला वेब ब्राउजर था जो कि एनसीएसए ने विकसित किया था। इसके एग्जाम्पल क्या है, अभी मैंने आपको पढ़ के भी बताया, ओपेरा है, मोजिला फायरफॉक्स है, गूगल क्रोम है, सफारी है, ये सारे हैं। मोजिला फायरफॉक्स एक ओपन सोर्स वेब ब्राउजर है which is available free of cost. जो मोजिला फायरफॉक्स है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप यूज कर सकते हो, इसके लिए कोई लाइसेंस फीस की जरूरत नहीं होती।
नेक्स्ट मैं बात करती हूँ सर्च इंजन की। देखो वेब ब्राउजर आपने ओपन किया, अब वहां पे वो क्या करेगा, आपको Internet की चीजों तक पहुंचाएगा, लेकिन आप टाइप तो करोगे ना किसी चीज में, वो होता है सर्च इंजन। सर्च इंजन क्या करने में आपकी मदद करता है, ये एक ऑनलाइन टूल है जिसमें आप टाइप करते हो आपकी क्वेरी क्या है, आपको क्या ढूंढना है। ऑनलाइन उपकरण जो Internet उपयोगकर्ता द्वारा सबमिट की गई खोज के आधार पर डेटाबेस में परिणाम खोजता है। जैसे गूगल की अगर मैं बात करूं, सर्च इंजन है तो इसके अंदर सारा Internet का डेटा है। आप जो भी टाइप करोगे तो गूगल क्या करेगा, वो वर्ड्स ढूंढेगा कि उसके किस किस डेटा में वो वर्ड्स हैं, फिर वही चीज आपको शो करेगा। These find the results in the database, ये अपने डेटाबेस में परिणाम खोजेगा। सॉर्ट देम, उनका एक ऑर्डर बनाएगा। ऑर्डर बनाने के बाद जो भी एल्गोरिथम है, जो भी रूल्स हैं, उनके अकॉर्डिंग एक ऑर्डर बनाएगा और इसी लिस्ट को हम सर्च इंजन रिजल्ट पेज बोलते हैं। इट इज इंपॉर्टेंट, जो ये लिस्ट बनाएगा इसको S E R P, search engine result list या रिजल्ट पेज बोला जाता है। First ever search engine in the world was Archie. सबसे पहला जो था आर्ची था, जो एलन एंटेज, एलन एमटेज ने बनाया था। दुनिया का सबसे पहला सर्च इंजन आर्ची था जिसे एलन एमटेज ने विकसित किया था। इसके एग्जांपल्स आपको मैं बता भी चुकी हूँ, याहू है, गूगल है, ये सारे आपके सर्च इंजन है। डब्ल्यू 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 क्या था? वर्ल्ड वाइड वेब 1989 में स्टार्ट हुआ सर्न में। सर्न क्या है? बेसिकली यूरोपियन सेंटर है न्यूक्लियर रिसर्च के लिए, जहां पे न्यूक्लियर रिएक्शन से रिलेटेड, न्यूक्लियर पावर प्लांट से रिलेटेड सारी रिसर्च होती है। वो यूरोपियन सेंटर है जिसको, जिसका नाम है सर्न। तो 1989 में सर्न में शुरू हुआ था। सर्न क्या है ये इंपॉर्टेंट है, यूरोपियन सेंटर है for nuclear research. Software technology allowing consolidation of hypertext, graphics, audio, video, multimedia to provide information in almost each and every topic, subject and area. Basically WWW क्या है, एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें किसी भी टॉपिक से रिलेटेड जितनी इंफॉर्मेशन पूरी दुनिया में है वो सारी आप सर्च कर सकते हो। ठीक है, तो सॉफ्टवेयर टेक्निक है जिसमें हाइपर टेक्स्ट, हाइपर टेक्स्ट तो आपको पता है वो Internet वेब पेजेस वाले टेक्स्ट, ग्राफिक्स कोई पिक्चर हो गई, वीडियो हो गई, ऑडियो हो गई, मल्टीमीडिया, इन सबको हर विषय पे हर फील्ड में उस पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। जैसे विकीपीडिया होता है, आप समझो कि विकीपीडिया छोटे लेवल पे है, वर्ल्ड वाइड वेब बड़े लेवल पे है। अब हम बात करते हैं बैंडविड्थ की। बैंडविड्थ होता क्या है? कोई भी चैनल जो अपना डेटा भेजता है या रिसीव करता है वो बिट्स में करता है, है ना, बिट फिर बाइट आपको मैंने बताया था। तो कितने बिट जा रहे हैं पर यूनिट टाइम, उसको हम बोलते हैं बैंडविड्थ। किसी चैनल द्वारा प्रति यूनिट समय में स्थानांतरित बिट्स की संख्या को बैंडविड्थ कहा जाता है। नेक्स्ट, अब हम कुछ फैक्ट्स की बात कर रहे हैं। देखो ये फटाफट से कंप्लीट करते हैं, ये बहुत आ, समझ लो अलग अलग फैक्ट्स हैं, एक दूसरे से लिंक्ड नहीं है। सबसे पहला, In order to get internet connection we need modem. Modem, router, switch, gateway, इन सब में बहुत कंफ्यूजन होती है, but don't worry, after the last class आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। ये अभी ये टॉपिक्स इसमें भी हैं और अगली वीडियो में भी हैं, तो आपको बहुत क्लियरली समझ में आ जाएंगे। अगर Internet कनेक्शन चाहिए तो आपको चाहिए होता है modem, which is modulator demodulator. करता क्या है, कैसे काम करता है, देखो। Modem converts digital signal from the computer into analog signal that can travel through telephone lines and vice versa. Modem क्या करेगा, जो टेलीफोन लाइंस होती है ना, उनमें डिजिटल सिग्नल ट्रैवल नहीं कर सकता, एनालॉग सिग्नल ट्रैवल कर सकता है। तो मॉडम Computer सिग्नल रिसीव करेगा डिजिटल वाले, उनको कन्वर्ट करेगा एनालॉग ताकि वो ट्रैवल कर लें टेलीफोन लाइंस में। टेलीफोन लाइन के अगली तरफ दूसरा Computer होगा, वहां पे जो मॉडम होगा वो क्या करेगा, वो टेलीफोन लाइन वाले सिग्नल को वापस डिजिटल में कन्वर्ट कर देगा। तो सेम यही है, ये डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में बदलता है जो टेलीफोन लाइन और इसके विपरीत यात्रा कर सकता है। अगला, अब हम बात करते हैं राउटर। देखो आप, मैंने पिक्चर इंसर्ट कर रखी है, ये यहाँ पे Internet हमारा मिल रहा है, हमने इसको कनेक्ट किया मॉडम से। अगर मुझे डिवाइस को, दो तीन डिवाइस को Internet से कनेक्ट करना है तो how I will do that, कुछ नहीं करना, आई जस्ट नीड मॉडम। तो मॉडम ने क्या किया, इसके सिग्नल्स रिसीव किए, after that it converted the digital signals into analog one. अब एनालॉग जो है वो टेलीफोन लाइन से चेंज हो गए, और उसके बाद क्या हुआ, इधर मॉडम लगा रखा है, इसने एनालॉग रिसीव किया और उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर दिया। तो इस तरीके से नेटवर्क से, Internet से दोनों जो कंप्यूटर्स हैं वो कनेक्ट हो गए। इसके बाद हम बात करते हैं, अगला है राउटर। राउटर क्या करेगा, it is also attach to access the network, it is use to connect two different networks. अभी जो मॉडम था ये सिर्फ डिवाइस को कनेक्ट कर रहा था, अब मेरे पास क्या है, मेरे पास दो तीन नेटवर्क्स हैं, तो मेरे को कौन सा रूट लेना है वो डिसाइड करेगा राउटर, कौन से पे स्पीड ज्यादा आएगी वो डिसाइड करेगा राउटर। अभी के लिए ना सिर्फ इसको मैंने ऊपर से लिखा है ताकि आपको एक हल्का सा अंडरस्टैंडिंग हो जाए इस वर्ड का मतलब क्या है। ये प्रॉपर एक्सप्लेन मैंने कर रखे हैं I think in the next video, तो इन द नेक्स्ट क्लास, तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। राउटर नेटवर्क को एक्सेस करने के लिए राउटर भी अटैच किया जाता है। राउटर का उपयोग दो अलग-अलग नेटवर्क को जोड़ने के लिए किया जाता है। Modem, modem connects your home network to your internet service provider. Modem का क्या काम है, जहां से Internet आ रहा है उसको कनेक्ट करना आपके घर के Computer से। मॉडम का बस, मॉडम का बस इतना काम है। मतलब ये आपका मेन, मैं कह रही हूँ एयरटेल का जो भी सिस्टम था वहां से कनेक्ट है, तो एयर, और ये है आपके घर का Computer. तो मॉडम का काम होगा वो जो एयरटेल की कंपनी से Internet आ रहा है, इस मॉडम का अगर मेरे घर में ये है कि उस वाले Computer से या उस नेटवर्क से आपको कनेक्ट करना, ये काम होता है मॉडम का। राउटर का क्या काम है, Router lets all our wired and wireless devices use our internet connection at once and allows them to talk to one another directly. अब मुझे क्या करना है, मुझे ये चाहिए कि मेरे घर में जितने भी अप्लायंसेस हैं, जितनी भी डिवाइसेस हैं जो Internet से चलती हैं, वो सारी मुझे यहाँ से कनेक्ट करनी है। देखो ये मॉडम लगा दिया। अब यहाँ पे एक Computer है, एक लैपटॉप है, मेरा फोन है, मुझे सब कुछ यहाँ इससे कनेक्ट करना है, Internet से कनेक्ट करना है, तो I will use router for that. अगर आपके घर में वाईफाई लगा हुआ है तो आप कंफ्यूज मत होना कि सिर्फ एक ही डिवाइस है। अब जो डिवाइसेस आ रही हैं उनमें राउटर और मॉडम दोनों एक ही डिवाइस में होता है, तो इसलिए वो अलग अलग नहीं लगता। अदरवाइज पहले राउटर अलग लगता था और मॉडम अलग लगता था, और हम राउटर का स्विच ऑफ कर देते थे सो दैट सारी डिवाइसेस Internet कनेक्शन से बंद हो जाए। तो इसमें यही है कि मॉडम जो है आपके होम नेटवर्क को Internet सेवा से जोड़ता है। इसके अलावा राउटर आपके सभी वायरलेस या वायर्ड उपकरणों को सभी आपके Internet कनेक्शन से जोड़ता है ताकि वो एक दूसरे से डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सके। डाउनलोडिंग सबको पता है डाउनलोड कैसे करते हैं और डाउनलोडिंग का मतलब क्या है। Internet कनेक्शन पे या Internet पे कोई चीज है, अगर आपको उसको अपने पास रखनी है, आपको उसको अपनी लोकल स्टोरेज में, जो भी आपका Computer है, फोन है, उसमें आपको सेव करना है, तो you will download that. Transmission of a file और data from one computer to another over a network. एक नेटवर्क पर Computer से दूसरे Computer पर फाइल का प्रसारण, नॉर्मली इसको बोलते हैं डाउनलोडिंग। इसको आप ये कह सकते हो कि आपको डेटा अगर अपने फोन में चाहिए, अपने पास चाहिए, तो आप डाउनलोड करते हो फाइल को। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट है ये, जो सिस्टम ये चीज मैनेज करता है कि कैसे डाउनलोडिंग होगी, कितना डाउनलोड होगा, वो होता है download manager. Download manager is used which manages the downloading of files from the internet. Download प्रबंधन का उपयोग किया जाता है जो Internet से फाइलों को डाउनलोड करने का प्रबंधन करता है, जो एक वेब ब्राउजर या आमतौर पर अधिक परिष्कृत प्रोग्राम के रूप में बनाया जा सकता है। यानी आप इसको वेब ब्राउजर के अंदर भी इनबिल्ट कर सकते हो, जैसे क्रोम अगर आपने खोला है तो उसमें डाउनलोड का ऑप्शन आता है, डाउनलोड मैनेजर वही चीज है, या फिर आप एक बहुत अलग प्रोग्राम भी बना सकते हो। तो डाउनलोड ये रहता है कि अगर आप Internet से कोई चीज अपने लोकल स्टोरेज में सेव कर रहे हो। अपलोडिंग जस्ट उल्टा, आपके लोकल स्टोरेज से आप Internet पे कुछ डाल रहे हो, वो है अपलोडिंग। आपके Computer से Internet पर डेटा भेजा जा रहा है, जैसे ईमेल आप भेज रहे हो, फोटोज आप सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे आप अपलोड कर रहे हो, that is also uploading. Even clicking on a link on a web page sends a tiny data uploaded. हाँ जी, ये इंपॉर्टेंट है, ये एमसीक्यू में आ सकता है कि जब आप क्लिक भी करते हो ना किसी लिंक पे, तो भी आपके Computer से डेटा हल्का बहुत अपलोड हो जाता है। ईमेल की बात करते हैं। इंटर देखो ये अपलोड के लिए ये पिक्चर थी, आप जैसे फेसबुक पे अपलोड करते हैं हम, तो अब ऑप्शन आता है choose a file to upload, तो आप अपने लोकल स्टोरेज से Internet पे कुछ भी डाल रहे हो। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं ईमेल की। देखो ईमेल क्या है, एक ईमेल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। अगर आप एक Computer से प्रोफेशनल वे में कोई भी आ, आप मैसेज आप सेंड करना चाह रहे हो तो आप ईमेल्स का यूज करते हो। अभी तो व्हाट्सअप, बहुत सारे एप्लीकेशंस हमारे पास हैं, बट पहले ईमेल्स को हम यूज करते थे। <clears throat> Internet can be used to send and receive electronic messages. Internet का उपयोग इलेक्ट्रॉनिक संदेश भेजने और प्राप्त करने के लिए किया जाता है। इसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल। एक ईमेल एड्रेस में दो पार्ट्स होते हैं, एक तो यूजर नेम जो हमारा नाम होगा और एक होगा आपका सर्वर, डोमेन सर्वर, जिसमें सिंबल होगा एट द रेट बीच में। जैसे हमारी वेबसाइट है rev by edu at the rate Gmail dot com, तो रेव बाई एड्यू हमारा यूजर नेम है और जी मेल डॉट कॉम है हमारा सर्वर। देखो डॉट कॉम यूज हो रहा है ना, मतलब कमर्शियल है, कमर्शियल वेबसाइट है। तो ये है आपका email. Managing an email account, आप अपना अकाउंट कैसे मैनेज कर सकते हो? देखो बेसिकली आप सब कुछ मैनेज कर सकते हो कि आप कितने आ, आपकी कितने मेल्स आ रहे हैं, कितने मेल्स आप सेंड कर रहे हो, कौन से मेल्स शो होंगे, किस तरीके से मेल भेजोगे, किस तरीके से रिसीव करोगे, तो वो सब मैनेज आप कर सकते हो। जैसे email allows users to send information in letter format. Email आपको अलाउ करता है, आप जितना भी डेटा है आप लेटर की फॉर्म में आप उसको भेज सकते हो। These include text, documents and multimedia like photos and videos. इसमें आप टेक्स्ट भेज सकते हो, लिख के कुछ भी भेज सकते हो, डॉक्यूमेंट भेज सकते हो, आप इसमें पीपीटी, pdf सब कुछ भेज सकते हो, ठीक है, और मल्टीमीडिया तो भेज ही सकते हो। <clears throat> How to compose an email. Email कैसे बनाया जाता है, सबसे पहली बात तो मैं यही करती हूँ, ये बताती हूँ। आप जीमेल पे गए, ठीक है, जीमेल का मतलब क्या है, इस पे आई डोंट थिंक आपको शो होगा, चलिए मैं आपको बता देती हूँ। ये जीमेल है फॉर एग्जाम्पल, अगर आप जीमेल पे गए, आप अपना यहाँ जो भी आप ईमेल आईडी डालोगे, ईमेल आईडी डालने के बाद आप बिल्कुल लेफ्ट साइड पे जाओगे, इसमें शो नहीं होगी, आई थिंक लॉगिन करना पड़ेगा, तो मैं आपको वैसे ही बता देती हूँ। आप जब जीमेल पे जाओगे, इंटरफेस खुलेगा, आपकी वेब, आपकी आईडी लॉगिन हुई हुई होगी, बिल्कुल लेफ्ट साइड पे या तो प्लस का सिंबल आता है और ब्रैकेट में लिखा होता है कंपोज। आप कंपोज पे क्लिक करोगे, कंपोज के बाद आपकी एक विंडो खुल जाएगी, उसमें सबसे पहले लिखा होगा टू, फिर लिखा होगा सब्जेक्ट, फिर यहाँ पे स्पेस होगा जहाँ पे आप जो भी लेटर लिखना है वो लिख सकते हो। तो टू का मतलब होता है आप किसको भेज रहे हो, तो in the to field add recipients, यानी जिनको आपको भेजना है आप उनको लिखो। Subject, what is it about, main subject क्या है, आप किस वजह से आप ईमेल भेज रहे हो, तो विषय आपको यानी सब्जेक्ट आपको लिखना पड़ेगा। आप अपना मैसेज लिखो और एट द बॉटम यहाँ पे लिखा होता है सेंड, सेंड पे क्लिक करोगे ईमेल चला जाएगा। तो this is how you compose an email. Next है बीसीसी एंड सीसी। देखो बीच में ना यहाँ पे बीसीसी और सीसी का ऑप्शन होता है। ईमेल आपको ये एक चीज प्रोवाइड कराता है कि अगर आपको सेम डेटा बहुत सारे लोगों पे भेजना हो तो आप सीसी का मतलब है कार्बन कॉपी, यानी देखो सीसी में क्या होगा, एक तो ये है कि अगर आपको एक मेल बहुत सारे जनों को भेजना हो, टू में आप यहाँ पे कॉमा लगा के आप उनकी आईडी डालते जाओ, आपको पांच लोगों को भेजना है, पांच यहाँ पे एक साथ आराम से डल जाएंगे। अब ये सीसी और बीसीसी का क्या मतलब है आप ये समझो।
सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी, बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। मेरे और आपके बीच में बात चल रही है कोई वाया मेल्स यानी मेल्स के थ्रू। मुझे ये चाहिए कि बातचीत जो है मैं पाँच जनों के सामने करूँ, तो I will add those five names in CC, carbon copy. Carbon copy का मतलब है कि जो भी आपके मेरे बीच में कम्युनिकेशन चल रही है वो पाँच लोगों तक जाएगी। तो ये होता है सीसी यानी कार्बन कॉपी। आप देख सकते हो, <clears throat> पहले यहाँ बताती हूँ। CC means carbon copy. CC is used when you want to send content to a particular recipient but you want to make other recipients also aware of that. CC का उपयोग तब किया जाता है जब आप किसी विशेष प्राप्तकर्ता को सामग्री भेजना चाहते हैं, लेकिन आप अन्य प्राप्तकर्ताओं को भी उस सामग्री से अवगत कराना चाहते हैं, मतलब आप अवेयर कराना चाहते हो कि चल क्या रहा है। ये है आपका सीसी। लेकिन अब इसमें एक चीटिंग है, बीच में लूप होल है। अब मेरे और आपके बीच में बात चल रही है, पर मैं ये बात पाँच लोगों को दिखाना चाहती हूँ, लेकिन मैं ये नहीं चाहती कि आपको पता लगे कि मैंने पाँच लोगों को दिखाया है। तो I will use BCC, blind carbon copy. अगर मैं बीसीसी, बीसीसी पे क्लिक करके पाँच लोगों की आईडी डाल रही हूँ तो आपको नहीं पता लगेगा कि मैंने किन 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 को, सॉरी, मैंने किन किन को वो मेल भेजा है। तो ये है आपका BCC. It means blind carbon copy. Through BCC and CC we can include more people as recipients. The only difference between CC and BCC is that we can see the list of recipients when CC is used. जब सीसी का उपयोग करते हैं तो आप देख सकते हो कौन किस किस को ये मिला है, जबकि हम ये नहीं देख पाएँगे कि बीसीसी के मामले में किसको और ईमेल भेजा गया है। तो ये है आपका बीसीसी। ये आपका टू, यानी यहाँ पे आप लिखोगे किसको भेजना है, यहाँ सब्जेक्ट देखो यहाँ सीसी और बीसीसी लिखा हुआ आता है, तो यहाँ से आप रेसिपिएंट्स ऐड कर सकते हो। अब ईमेल में क्या-क्या फीचर्स होते हैं, let me come to that. सबसे पहला इनबॉक्स। इनबॉक्स का मतलब है जहाँ पे ईमेल्स आपके पास आएँगे, आप वहाँ से वो पढ़ सकते हो, जहाँ आप प्राप्त होने वाले ईमेल दिखाई देते हैं हमें। Emails are listed with the name of the sender. जो हमें ईमेल आते हैं उस पर क्या-क्या लिखा होता है। सबसे पहले लिखा होता है किसने भेजा, फिर लिखा होता है सब्जेक्ट कि उसने क्या मेन सब्जेक्ट क्या है, किस लिए उसने ईमेल भेजा है। तो subject of the message and the date received, तीनों चीजें लिखी होती हैं। नेक्स्ट है सिग्नेचर। जब भी आप ईमेल बनाते हो तो हर ईमेल के एंड पे आपको हर बार अपना नाम लिखने की जरूरत नहीं होती है। ऑप्शन होता है आप सिग्नेचर डिफॉल्ट में कर दो तो हर बार जब मेल जाएगा तो नीचे आपके सिग्नेचर्स ऑटोमेटिकली आ जाएँगे, यानी आपका नाम ऑटोमेटिकली आ जाएगा। We can choose to create a signature that will appear at the end of every email we send. हम एक हस्ताक्षर बनाना चुन सकते हैं जो हमारे द्वारा भेजे गए प्रत्येक ईमेल के अंत में दिखाई देगा। इसमें नाम, संपर्क जानकारी, फोन नंबर, हम जो जो डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो हम इसमें contact name, information, page number, phone number, website, professional title, हम सब कुछ इसमें डाल सकते हैं। देखो इनबॉक्स में अगर मैं बात करूँ तो किसने भेजा है वो दिखाई देगा, क्या भेजा है वो दिखाई देगा, जो आपका सब्जेक्ट होगा और आपका टाइम दिखाई देगा। सिग्नेचर की बात करूँ तो सिग्नेचर में क्या होगा, आप डाल सकते हो, नो सिग्नेचर ऑप्शन होता है हमारे पास। आप यहाँ जो भी टाइप करोगे वो हर मेल के एंड पे जाएगा जो भी आप भेजोगे।
अटैचमेंट, अटैचमेंट का मतलब देखो, मैंने आपको बताया था कि आप ईमेल में कुछ भी फाइल, पीपीटी, pdf सब कुछ भेज सकते हो, राइट, फोटोज, मल्टीमीडिया सब कुछ भेज सकते हो। तो जो भी आप लिखने के साथ अगर आपको कोई फाइल भेजनी है, आप क्या करोगे, आप उसमें अटैच करोगे, मेल में अटैच करना पड़ता है तभी वो जाएगा। तो अटैचमेंट का मतलब है जो भी चीज आप डाल रहे हो, it is a file like an image और a document that is sent along with an email message. ये एक फाइल है जिसे संदेश के साथ एक्स्ट्रा भेजा जाता है। ये ऑप्शन होता है अटैचमेंट का, ठीक है, जैसे पेपर क्लिप होता है, इस पे क्लिक करते ही आपकी Computer में जो जो फाइल्स होंगी वो आ जाएंगी, जिस पे क्लिक करोगे वो अटैच हो जाएगी। यहाँ से अटैचमेंट का ऑप्शन आता है। नेविगेशन मेन्यू, ये जो तीन एरो आपको तीन लाइंस दिखाई दे रही हैं, इसको बोलते हैं नेविगेशन मेन्यू। यहाँ पे क्लिक करते ही सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहले इनबॉक्स, देखो कंपोज का ऑप्शन आ गया, फिर इनबॉक्स का आ गया, स्नूज, अगर आपको ईमेल ये चाहिए कि एक महीने बाद आपको पढ़ दिखाई दे, स्नूज है, इंपॉर्टेंट आप जिनको मार्क करोगे, सेंट जो आपने भेज रखे हैं, तो ये सारे। तो नेविगेशन मेन्यू में कॉन्टैक्ट लिस्ट होती है हमारी, कैलेंडर होते हैं, बहुत सारे जो भी हमने सेव कर रखा होता है वो सब कुछ नेविगेशन मेन्यू पे आता है। नेक्स्ट है ड्राफ्ट। देखो हमने मेल बनाकर रख दिया और हम, हमने आज, हमारे पास आज फ्री टाइम था तो हमने पांच मेल बनाए, लेकिन वो आज नहीं जाने, वो कल जाने। तो हमने बना के रख दिया पर वो हमने भेजा नहीं, तो वो ऑटोमेटिकली ड्राफ्ट में सेव हो जाएगा। कल मुझे ड्राफ्ट खोलने हैं, वो मेल ऑटोमेटिकली मुझे सेंड करना है, वो मैं सेंड कर दूंगी। तो ड्राफ्ट का मतलब होता है वो messages that we have compose but not sent, हमने कंपोज किए हैं पर भेजे नहीं हैं। When composing a message, we can choose to save our message as a draft and finish it later. हम लोग जब बना रहे होते हैं, अब तो ऑटोमेटिकली ड्राफ्ट की फॉर्म में सेव होता है, पर हमारे पास ऑप्शन भी है कि हम क्या कर सकते हैं, हम उसको सेव कर सकते हैं एज अ ड्राफ्ट। नीचे ऑप्शन आता है सेव का। नेक्स्ट है स्पैम। स्पैम का मतलब क्या होता है, देखो हमें बहुत मतलब ऐसे ईमेल्स भी बहुत आराम से आ सकते हैं जिनमें वायरस या कुछ भी हार्मफुल चीजें हो सकती हैं हमारे Computer के लिए, जो Computer अपने आप डिटेक्ट करता है कि ये वायरस हो सकता है इसमें। तो we are likely to receive junk और spam emails in our inbox which may carry virus और स्कैम्स। हमें अपने इनबॉक्स में जंक या स्पैम ईमेल प्राप्त होने की संभावना होती है जिसमें वायरस या स्कैम हो सकता है। These emails will usually filter as suspicious emails, suspicious emails in our spam folder. ये ऑटोमेटिकली स्पैम में चले जाते हैं, जिसका फुल फॉर्म है सस्पिशियस मेल्स। नेक्स्ट है ट्रैश। ये आप एक मिनट का टाइम दीजिए।
जी देखिए, ट्रैश की अगर मैं बात करूं, we can delete any email from our inbox by moving it to trash. जो भी हम मेल डिलीट करते हैं वो ऑटोमेटिकली ट्रैश में जा, चली जाती है थोड़े टाइम के लिए, और लगभग 60 दिनों के लगभग इसकी लिमिट होती है। आप ट्रैश मतलब डायरेक्टली डिलीट नहीं होता परमानेंटली, पहले ट्रैश में जाएगा। ट्रैश अगर गलती से डिलीट हो गया आप ट्रैश से इसको वापस रीस्टोर कर सकते हो, और नहीं चाहिए तो आप परमानेंटली डिलीट कर सकते हो, या 60 डेज के बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। ईमेल्स में भी permanently deleted after certain amount of time in the trash. Trash में एक निश्चित समय के बाद ईमेल स्थायी रूप से हटा दिए जाते हैं। नेक्स्ट है आर्काइव। आर्काइव में क्या होगा, देखो अगर ईमेल्स ऐसे हैं जो आपको रखने हैं पर ये नहीं चाहिए कि आपको लिस्ट में दिखाई दिए, तो आप आर्काइव कर देते हो। आर्काइव में क्या होगा, ये इनबॉक्स से हटा देगा लेकिन परमानेंटली डिलीट नहीं करेगा, उनको डिलीट नहीं करेगा, आपके Computer में वो होंगे। नेक्स्ट इज फॉरवर्ड। फॉरवर्ड में क्या है, आपके पास कोई मेल आया और आप ये चाहते हो कि आप उसे आगे शेयर कर दो, दूसरे लोगों को भेज दो, तो you will use the command forward. Whenever we want to share an email we received, we can use the forward command to send command to send the message to another person. जब भी हम प्राप्त हुए ईमेल को साझा करना चाहते हैं तो हम किसी अन्य व्यक्ति को संदेश भेजने के लिए फॉरवर्ड कमांड का प्रयोग करते हैं। मैं आपको दिखा भी देती हूँ। फॉरवर्ड का ऑप्शन आता है नीचे ही, इस पर क्लिक करोगे वो आपसे आईडी पूछेगा कि किस आईडी को आपको भेजना है। नेक्स्ट है रिप्लाई। अब ये रिप्लाई क्या है, आपके पास एक मेल आया, अब आपको उस पर उनको जवाब देना है, तो you will use the word, you will use the command reply. On receiving an email we can click on reply to respond to the message. Email प्राप्त होने पर हम संदेश का जवाब देने के लिए रिप्लाई पर क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट इज रिप्लाई ऑल। आप देख सकते हो ऑल कमांड का यूज करते हैं। बहुत सिंपल है, नाम से ही पता लग रहा है आपको। ई बैंकिंग, अब ये समझ लो लास्ट टॉपिक है ई बैंकिंग और क्या क्या मेथड्स हम यूज करते हैं बैंकिंग का यूज करने के लिए। ई बैंकिंग का नॉर्मली ये है कि आप ई बैंकिंग एक टेक्नोलॉजी है जिससे आप अपने बैंक, बैंक अकाउंट से इजीली एक्सेस कर सकते हो। आपको सारी सर्विसेज बिल्कुल आपके हाथ पे प्रोवाइड करा दें। On your tips you can access every facility that is provided by your bank. उत्पाद को ऑनलाइन बैंकिंग के उद्देश्यों के लिए डिजाइन किया गया है जो आपको अपने बैंक खाते तक आसानी और सुरक्षा से पहुंचा देता है। Major types of e banking includes online internet banking. कौन कौन सी बैंकिंग है हमारे पास जो ई बैंकिंग की कैटेगरी में आता है? Online internet banking, mobile banking जो हम फोन के थ्रू करते हैं, ऑटोमेटेड टेलर मशीन एटीएम भी ई बैंकिंग के अंदर ही आता है, मैं आपको ये बता दूं, डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड्स। तो ये सारे आपके ई बैंकिंग के ही रिसोर्सेज हैं। तो आपको इसमें एटीएम, डेबिट और क्रेडिट कार्ड शायद नया पता हो, ये भी आपके ई बैंकिंग के अंदर आते हैं। Different types of online financial transactions. अब हम क्या करते हैं, हम पैसे भेजते हैं, हम रुपए भेजते हैं जब एक दूसरे को, तो अलग अलग टाइप के ट्रांजेक्शन्स हम ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। कौन कौन से टाइप के ट्रांजेक्शन्स हम कर सकते हैं, कितनी अवेलेबल रहती है, मैं आपको ये बता दूं।
सबसे पहली है NEFT, N E F T, national electronic fund transfer. बहुत आसान है, फटाफट से पढ़ते हुए चलते हैं। सबसे पहला, nation wise payment system facilitating one to one one to one funds transfer. अगर एक इंसान को दूसरे इंसान को फंड्स ट्रांसफर करने हैं तो सीधा सीधा नेशन के अंदर, एक ही कंट्री के अंदर अंदर, तो हम एनईएफटी का यूज करते हैं। Individual firm and corporates can electronically transfer funds from any bank to individual firm और कॉर्पोरेट्स। कोई भी आ, इंसान है, कोई फर्म है, कंपनी है, कोई बहुत बड़ी कोई फर्म है या फिर कॉर्पोरेट कंपनी है, वो किसी भी बैंक से किसी भी पर्सन को, किसी भी फर्म को, किसी भी कंपनी को रुपए भेज सकती है। और इसमें सबसे बड़े फायदा ये होता है कि अगर मेरा अकाउंट है, ठीक है, और किसी ऐसे इंसान को रुपए भेजने हैं जिसका अकाउंट नहीं है, वो भी मुझे रुपए भेज सकता है नेफ्ट के अकॉर्डिंग। तो इसके लिए बैंक अकाउंट होना जरूरी नहीं है। Even such individuals who do not have bank accounts can also deposit cash at the NEFT enabled branches to transfer funds using NEFT. ऐसे व्यक्ति जिनके पास बैंक खाते नहीं है वो भी नेफ्ट का उपयोग करके रुपए जमा करा सकते हैं। इसकी फुल फॉर्म अभी बताया मैंने आपको, national funds transfer, national electronic funds transfer. ये कौन मेंटेन करता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और RBI. Takes around two hours to be process, लगभग दो घंटे का टाइम लेते हैं ये सब प्रोसेसिंग करने के लिए। अगला है RTGS, real time gross settlement. ये इसलिए आसान है क्योंकि इसमें हाथों हाथ सेटलमेंट हो जाता है, इसमें टाइम नहीं लगता। Continuous settlement of funds transfers individually on an order basis without netting. Order के आधार पर व्यक्तिगत रूप से निधियों का निरंतर निपटान, मतलब हाथों हाथ इसमें ट्रांसफर हो जाता है। आरटीजीएस की full form real time gross settlement है। इसका मतलब क्या होता है कि इंस्ट्रक्शंस जो हैं जब रिसीव होंगे तभी के तभी सेटलमेंट होना शुरू हो जाएगा, बाद में नहीं होगा। इसका मतलब है कि बाद में कुछ समय के बजाय निर्देशों के प्राप्त होते ही उनको इम्प्लीमेंट कर दिया, उनको संसाधित कर दिया। Fund settlement takes place in the books of RBI, ये भी आरबीआई की नजरों में होता है। तो और दूसरी चीज, ये फाइनल है और इरिवोकेबल है, मतलब ये बिल्कुल फाइनल होती है, वापस आप नहीं अपना अमाउंट वापस ले सकते। System is meant for large value transactions, minimum amount is two lakh. बस ये है कि ये बहुत बड़ी बड़ी वैल्यूज के लिए होता है, जैसे इसकी जो मिनिमम अमाउंट है वो दो लाख है। नेक्स्ट है ईसीएस, इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम। ये आप ये समझ लो, ये एक ऑल्टरनेटिव मेथड है। इसमें जैसे जो बिल की पेमेंट हम करते हैं, जो पेपर वर्क होता है, हम वो नहीं करना चाहते हैं। पेपर, हमें पेपर मिले, बिल का जो मिल रहा है, हाउस टैक्स है, वाटर टैक्स है, हम ये नहीं चाहते कि हमें पेपर की फॉर्म में आए, हम इलेक्ट्रॉनिक बिल पेमेंट हम कर सकते हैं। ये बिल भुगतान जैसे टेलीफोन बिल है, बिजली बिल है, इसमें आप कह सकते हो एक वैकल्पिक तरीका है, एक ऑल्टरनेट ऑप्शन है हमारे पास, जो कागजी उपकरणों को जारी करने और संभालने की आवश्यकता को समाप्त करेगा। इस तरह बैंकों, कंपनियों, निगमों, सरकारी विभागों आदि भुगतान एकत्र प्राप्त करना द्वारा बेहतर ग्राहक सेवा की सुविधा प्रदान करेगा। बेसिकली अब जो आगे सिस्टम आने वाला है कि वो क्या करेंगे कि आपका जो पे, जो बिल है वो ऑनलाइन प्रोसेस कर देंगे और आपको दे दिए जाएंगे ऑन योर फोन्स, जो भी डिवाइस आपके पास होगी। Method of payment transactions like periodic, देखो हम क्या करते हैं, हम ऑटो पे सेट करके छोड़ देते हैं। गूगल पे पे आप हर महीने अगर आपके पास वाईफाई का रिचार्ज होना है, पोस्ट पेड है या कुछ भी है, आप ऑटो पे सेट कर सकते हो। हर महीने में, हर महीने के बाद ऑटोमेटिक पेमेंट हो जाएगी। तो वो it is kind of ECS। तो ये वही है जिसमें आप monthly, quarterly, half yearly, yearly ये पेमेंट कर सकते हो। सैलरी है, पेंशन है, जैसे हम पेंशन, हम सैलरी अगर देते हैं तो जो सिस्टम हम यूज करते हैं वी यूज ECS। हर मंथ जो है वो सैलरी ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाएगी। Next is IMPS, immediate payment system. ये इंस्टेंट, मतलब जैसे फोन, हम फोन से करते हैं ना, हम IMPS का यूज करते हैं। Inter bank electronic fund transfer, एक बैंक से दूसरे फोन पे, दूसरे बैंक में हम ट्रांसफर कर सकते हैं with the help of phones. ये मेनली मोबाइल के लिए है जो हम यूज करते हैं। इसके अंदर आप जितने भी इंडिया के अंदर बैंक है, एक बैंक से दूसरे बैंक में आप भेज सकते हो जो भी मनी आपको भेजनी है with the help of internet या and ATM which is not only safe but also economical both in financial and non financial perspectives. Online जैसे आप भेजते हो मोबाइल से, Internet से, वो थोड़ा सेफ रहता है फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव से। वो इसलिए क्योंकि आप कैश इतना सारा कैरी कर रहे हो, कहीं पर भी चोरी हो सकता है, राइट। तो वो इस तरीके से बोल रहे हैं कि सेफ और हाथों हाथ हो जाता है। आपने यहाँ से डाला कुछ भी जिसको आपको भेजना है, हाथों हाथ वो रिसीव कर लेगा, जैसे हम गूगल पे या फिर पेटीएम वगैरह यूज करते हैं। अब हम फटाफट से क्वेश्चंस करते हैं जो हमने इस, जो इस लेक्चर से रिलेटेड है। सबसे पहला, while dash data transfer from customers machine to server. हमारे Computer से जब हम बाहर भेज रहे हैं सर्वर पे, Internet पे, उसको हम क्या बोलते हैं? अपलोडिंग, राइट। तो the correct answer will be uploading. Which of the following is not an example of email service provider? इनमें से कौन सा ईमेल सर्विस प्रोवाइड नहीं करता? आउटलुक, आउटलुक तो करता है, आपका माइक्रोसॉफ्ट का पर्सनल आउटलुक ही है। जीमेल ये भी करता है और यांडेक्स भी करता है। आप लोगों ने शायद ना सुना हो लेकिन यांडेक्स भी करता है। तो जितने भी हैं सारे ईमेल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, तो यांडेक्स को अभी लर्न कर लीजिएगा। Which of the following is keyboard shortcut to reload current page in Google service, Google search engine? जो करंट पेज है, आपने कुछ आ, आप कुछ भी चीज, जैसे हम मैच देख रहे हैं, रिटर्न अपडेट्स हैं, तो हम रिफ्रेश करते रहते हैं कि अब क्या नया अपडेट आया, क्योंकि अगर आप रिफ्रेश नहीं करोगे तो इतने आपको वही दिखाई देगा। तो वो बोल रहे हैं क्या ऑप्शन है, इसको रिफ्रेश भी बोल सकते हैं। गूगल पे वेब पेज को रिफ्रेश करने के लिए आप F5 प्रेस करते हो।
नेक्स्ट है Which among the following keyboard shortcuts is used to bookmark the current web page on the web browser? Bookmark करने के लिए, bookmark का मतलब है आपने सेव कर लिया, ये पेज आपने सेव कर लिया ताकि बार बार आपको वो पेज सर्च ना करना पड़े, आप बुक मार्क पे जाओगे वो पेज खुल जाएगा। तो उसका क्या ऑप्शन है? उसका ऑप्शन है कंट्रोल प्लस डी। बुक मार्क करने के लिए जो शॉर्टकट है that is control plus D. Which of the following option can be pressed to create a new mail, new email? अगर आपको न्यू ईमेल बनाना है तो कौन सा ऑप्शन यूज करोगे? कंपोज, अभी आपको मैंने बताया था। In web browser which of the following is responsible for displaying the web page? Web browser में वेब पेज को दिखाने के लिए कौन सी चीज जो है वो आपकी रिस्पॉन्सिबल होती है? देखो, सर्च इंजन क्या करेगा? वो ढूँढने का काम करेगा। सर्वर Internet से कनेक्ट करेगा। पेज इंजन कुछ नहीं होता है, रेंडरिंग इंजन होता है जो आपका क्या करेगा, वेब पेज को शो करने में हेल्प करेगा। Next question is which of the following internet protocol specifies how data is exchange over the internet? Data कैसे एक्सचेंज होगा और कैसे आईपी पैकेट्स में जाएगा। बेसिकली आपसे Internet का प्रोटोकॉल पूछ रहे हैं आपसे, है ना। Which of the following internet protocol. अब आपको पता है टीसीपी आईपी है। एचटीटीपी किस लिए यूज होता है? वेब पेज को लिखने के लिए, उनको ट्रांसफर करने के लिए। एसएमटीपी यूज होता है मेल के लिए। पीपीपी यूज भी होता है, वो भी मेल के लिए। टीसीपी होता है Internet के लिए, और आपसे Internet प्रोटोकॉल ही पूछ रहा है तो TCP is the correct answer. In Gmail what do you use when you receive a mail and want to send the mail in response of the same mail? जब आप देखो, जब आप एक मेल प्राप्त करते हो और उसी मेल के जवाब में केवल मूल प्रेषक को मेल भेजना चाहते हो, जहाँ से आया सिर्फ उसको भेजना चाहते हो, तो आप किस पे रिप्लाई कर, किस पे सेलेक्ट करोगे? सबको नहीं भेजना है, सिर्फ जहाँ से आया उसको भेजना है। You will click on dash was the first browser to display images online with text instead of displaying images in a separate window. सबसे पहला कौन सा आपका ब्राउजर था जिसने इमेजेस दिखाई थी टेक्स्ट के साथ? ना, जब भी आप इमेजेस पे क्लिक करो एक अलग पेज ना खुल के उसी के साथ टेक्स्ट के साथ ही आपकी इमेजेस आ रही थी, तो वो सबसे पहला कौन सा था? वो था आपका Mosaic. Which of the following is a web browser created and developed by Microsoft? Microsoft का वेब ब्राउजर कौन सा है? एज। ठीक है, एज है जो आपका माइक्रोसॉफ्ट का वेब ब्राउजर है। Dash is the physical network of computers all over the world. बहुत आसान, जितने भी वर्ल्ड में कंप्यूटर्स हैं उनका नेटवर्क जो है, जो है उसको हम क्या बोलते हैं? Internet. Which of the following is used to view pages and navigate the world wide web? इनमें से डब्ल्यू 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 में पेजेस देखने के लिए, अलग अलग जो Internet के पेजेस होते हैं उनको देखने के लिए और नेविगेट करने के लिए आप किस चीज का यूज करते हो? तो आपके पास चार ऑप्शन है। वेब ब्राउजर, ऑब्वियसली अगर आपको कुछ भी सर्च करना है आपको वेब ब्राउजर की जरूरत पड़ेगी। पेजेस पे जाने के लिए वेब ब्राउजर की जरूरत पड़ेगी।
देखो, या तो वेब ब्राउजर आंसर होता या तो सर्च इंजन आंसर होता। ना तो सर्च इंजन है, आपका वेब ब्राउजर दिख रहा है तो ऑटोमेटिकली वही आपका आंसर होगा। Dash was the first web browser, ये आप अभी बताओगे और आपने पढ़ा भी है। सबसे पहला वेब ब्राउजर कौन सा था वर्ल्ड का? मोजेक। किसने डेवलप किया था? एनसीएसए ने डेवलप किया था। Sir Tim Berners-Lee, a British computer scientist, invented the revolutionary World Wide Web in WWW का इन्वेंशन कब हुआ था? 1990, 1991 में हुआ था। ये अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। What is the full form of URL? Very easy, Uniform Resource Locate, uh, Locator. What is the full form of FTP? File Transfer Protocol. Option B is the correct answer. तो यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चंस जो आए थे आपके फुल फॉर्म से रिलेटेड आए थे, एब्रीविएशन से रिलेटेड आए थे। HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Which of the following is the slowest type of internet connection? I think कुछ मिसप्रिंटिंग हुई है इसके अंदर। सबसे आ, जो slowest type of internet connection है उसको क्या बोलते हैं? विच इज कॉल्ड डायलअप। तो डायलअप जो है सबसे स्लोएस्ट टाइप है Internet कनेक्शन का। तो गाइज ये थी आज की वीडियो, हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and have a good day.